हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक एक पोएम है जिसका नाम है Kubla Khan, जिसके लेखक हैं Samuel Taylor Coleridge, जिनका जन्म 21 अक्टूबर 1772 ईस्वी में यूनाइटेड किंगडम में हुआ था तथा उनकी मृत्यु 25 जुलाई 1834 ईस्वी में यूनाइटेड किंगडम में हुई थी। ये जो पोएम है इसको पब्लिश करवाया गया था 1816 ईस्वी में। तो चलिए शुरू करते हैं इस पोएम को हम लोग हिंदी में इसकी समरी को समझते हैं पूरी तरीके से, ठीक है। तो ये जो पोएम है इसको Samuel Taylor Coleridge ने सपने में देखा था। मतलब एक रात जो राइटर हैं वे अफीम खाकर सो गए थे, ठीक है, नशा करके सो गए थे और उन्होंने सपने में इस पोएम के बारे में देखा था। तो इनका सपना पूरा होने से पहले ही इनके एक दोस्त आ जाते हैं और इन्हें जगा देते हैं, जिस कारण से सपना पूरा नहीं हो पाता। उसके बाद जब इसके दोस्त चले जाते हैं तो जो राइटर हैं वो इसे अपने डायरी में नोट कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए पोएम को हम लोग स्टार्ट करते हैं, इसके लाइन बाय लाइन इसको हम लोग समझते हैं, ठीक है। In Xanadu did Kubla Khan a stately pleasure dome decree where Alph the sacred river ran through caverns measureless to man, ठीक है। यहाँ पे जेनेडू एक काल्पनिक जगह का नाम है, ठीक है। और स्टेटली मीन्स होता है शानदार, प्लेजर मीन्स होता है आनंद, डूम मीन्स होता है महल या गुंबद, और डिक्री मीन्स होता है आदेश देना, ठीक है। तो होता क्या है इसमें कि जो Kubla Khan होते हैं वे एक काल्पनिक जगह जेनेडू में एक शानदार भव्य महल बनाने का आदेश देते हैं, आनंद महल बनाने का आदेश देते हैं, जहाँ पर से एक आल्फ नदी, वेयर आल्फ, आल्फ एक नदी का नाम है, सेक्रेड मीन्स होता है पवित्र, ठीक है, कैवरन मीन्स होता है बड़ी बड़ी गुफाएं, और मेजरलेस मीन्स होता है जिसे मापा नहीं जा सकता। जहाँ पर से होता क्या है कि आल्फ एक पवित्र नदी बहती है, कहाँ से होते हुए, बड़ी बड़ी गुफाओं से होते हुए, और इस नदी को मनुष्यों के द्वारा मेज़र कर पाना संभव नहीं है, मतलब ये नदी मापी नहीं जा सकती है। Down to a sunless sea, और ये नदी कहाँ तक जाती है, जहाँ पर समुद्र के दूसरी छोर पर हमें ऐसा प्रतीत होता है कि सूर्यास्त हो रहा है, सूर्य नीचे डूब रहा है, वहाँ तक बहती हुए यह नदी जाती है, ठीक है। So twice five miles of fertile ground with walls and towers with girdled round and there were a gardens bright and sinuous rills. तो फाइव ट्वाइस मीन्स होता है दोगुना, फर्टाइल मीन्स होता है उर्वरक, ग्राउंड मीन्स जमीन, वॉल मीन्स दीवार, टावर मीन्स होता है ऊंचे ऊंचे खंबे, ग्रिडल्ड मीन्स होता है घेरना, राउंड मीन्स होता है गोलाकार, और गार्डन मीन्स बगीचा, सिनुअस मीन्स होता है टेढ़ी मेढ़ी, और रील्स मीन्स होता है छोटी छोटी नदियाँ। तो ट्वाइस फाइव मिल्स का मतलब होता है दो गुना पाँच मील्स, मतलब दस मील्स। तो जो Kubla Khan होते हैं वे दस मील उर्वरक जमीन के चारों ओर दीवाल तथा ऊंचे ऊंचे खंभे से घेरने के लिए ऑर्डर देते हैं, जहाँ पर से क्या होता है कि अच्छे अच्छे गार्डन होते हैं, साथ ही साथ टेढ़ी मेढ़ी छोटी छोटी नदियाँ बहती है, ठीक है। Where blossomed many a incense bearing trees, blossomed means होता है खिलना, ठीक है, इंसेंस मीन्स खुशबूदार, जहाँ पर खुशबूदार पेड़ पौधे खिल रहे थे। And here we were forest ancient as the hills enfolding sunny spots of greenery. Forest means होता है जंगल, ठीक है, एंशिएंट मीन्स प्राचीन और हिल्स मीन्स पहाड़ियाँ, इनफोल्डिंग मीन्स होता है घेर लेना, सनी मीन्स धूप होता है, ग्रीनरी मीन्स हरे भरे। तो जहाँ पर प्राचीन से प्राचीन पहाड़ियाँ और पर्वत हैं जिन्हें सूर्य की रोशनी ऊपर से ढक लेती है तथा नीचे का जो स्पॉट्स रहता है, क्षेत्र रहता है, वह हरा भरा मतलब घास उसे ढक लेता है, ठीक है। ये जेनेडू में एक फिक्शनल प्लेस की बात हो रहा है, ठीक है। But oh that deep romantic chasm with slanted, ठीक है। तो यहाँ पर जो राइटर है वो कहते हैं कि गहरी मनोरम घाटी है, ठीक है, जहाँ पर क्या है, जो क्या है, टेढ़ी मेढ़ी है, साथ ही साथ वो क्या है, ढलान है। सैलेंटेड मीन्स ढलान होता है, चास्म मीन्स गहरी खाई होता है, ठीक है। तो वो कहते हैं कि यहाँ पर मनोरम वाली बहुत डीप गहरी खाई है और साथ ही साथ क्या है, वो ढलान भी है, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेंजा है, नेक्स्ट में कहते हैं down the green hill all the sodden cover a savage place as a as holy and enchanted. Savage means होता है जंगल, ठीक है, होली मीन्स पवित्र और इंचेंटेड मीन्स जादुई। तो वे कहते हैं ये जो हरे भरे पहाड़ियाँ हैं, यहाँ का जो वातावरण है, ये जंगल तो है परंतु यह पवित्र है और साथ ही साथ ये एक जादुई सा महसूस हो रहा है। चूँकि ये काल्पनिक है जिस वजह से स्वाभाविक सा है कि ये जादुई सा ही होगा, ठीक है। As ever beneath a waning moon was haunted by woman wailing for her demon lover, ठीक है। अब इसमें कह रहे हैं कि जो हॉन्टेड मीन्स भूता होता है, वेनिंग मीन्स धीरे धीरे डूबना, ठीक है, विनीत मीन्स नीचे। तो चंद्रमा जो है वह धीरे धीरे नीचे की ओर डूब रहा है और वहाँ का जो वातावरण रात का कैसा लग रहा है, एकदम भूता टाइप से लग रहा था, ठीक है। बाय वेलिंग मीन्स होता है बिलाप करना, ठीक है, डेमन मीन्स होता है धोखेबाज। तो Kubla Khan सुनते हैं कि एक औरत जो है वह जोर जोर से रो रही है, इसलिए कि उसका जो प्रेमी था वो धोखेबाज निकला, बेवफा निकला, वो उसे छोड़कर चला गया। And from this chasm with ceaseless turmoil seething, ठीक है, चास्म मीन्स गहरी जो खाई है वो क्या हो रही है, खलबली मचाते हुए धीरे धीरे आगे की ओर क्या हो रही है, बढ़ रही है या फिर गिर रही है, ठीक है।
As if this earth is fast thick vents were breathing, जिस कारण से जो धरती क्या है जोर जोर से सांसें ले रही है। A mighty fountain momently was forged amid whose swift half intermittent burst. देखिए इसमें फाउंटेन मीन्स होता है फव्वारा, मतलब झरने टाइप से होते हैं। मोमेंटली मीन्स क्षणिक, टाइम टाइम पे। फोर्स मीन्स बल लगाकर ताकत से। एमाइड मीन्स के बीच, स्विफ्ट मीन्स तेजी से, और हाफ इंटरमीडिएट मीन्स होता है रुक रुक कर, ब्रस्ट मीन्स फटना। तो Kubla Khan यहाँ पर देखते हैं कि जो पानी है, फव्वारा है, वो जमीन से फट के निकल रहा है, रुक रुक कर फट से फट फट के निकल रहा है, बहुत ही तेज रफ्तार से और काफ़ी तेज प्रवाह के साथ निकल रहा है, ठीक है। Huge fragment valuated like rebounding hails और chaffy grain beneath the thresher's flail, ठीक है। और वह इस तरीके से टुकड़े हो हो के निकल रहे हैं जैसे कि हम लोग पहले के वक्त में अनाज से उसके छिलके को अलग करने के लिए ज़मीन में उसे बार बार पटकते थे, उसी प्रकार से ये, ये जो पानी है, फव्वारा है, वो उसी प्रकार से बार बार से नीचे की ओर से उठ रहा है और ज़मीन पर आकर फिर से गिर रहा है। And meet these dancing rocks at once and ever, तो जैसे ही वो पानी ऊपर से नीचे की ओर गिर रहा है तो जैसे ऐसा प्रतीत हो रहा है मानो कि पत्थर जो है वो डांस कर रहे हैं, ठीक है। It flung up momently the scared river five miles meandering with a mazy motion through wood and dale the scared river ran, ठीक है। अब यहाँ पे, अ, फिर राइटर कह रहे हैं कि वो जो नदी है, वो जो नदी है आल्फ नदी, वो क्या हो रही है, पा-, फाइव मिल्स तक। मेंडरिंग मीन्स होता है घुमावदार और मेजी मीन्स होता है पेचीदा और मोशन मीन्स गति होता है, ठीक है। तो वो जो नदी है वो फाइव मिल्स क्या होती है, घुमावदार होते हुए पेचीदा मार्ग से घूमते हुए वो कहाँ पर चली जाती है, उस लाइफलेस जो ओशियन है वहाँ पर वो गिर जाती है, मतलब बेजान सा समुद्र में वो गिर जाती है। And might this tumult Kubla heard from far, मतलब जो Kubla Khan होते हैं वो इसके खलबली की आवाज़ को क्या करते हैं, वो सुन लेते हैं, ठीक है। एंसिस्ट्रल वॉइस प्रोफेसी वार, और उन्हें याद आता है कि उनके जो प्राचीन लोग थे, पैतृक लोग, पूर्वज लोग, एंसिस्ट्रल मीन्स होता है पूर्वज लोग और प्रोफेसी मीन्स होता है भविष्यवाणी करना। उन्होंने यह भविष्यवाणी की थी कि Kubla Khan का जो जन्म हुआ है वो आराम से रहने के लिए महलों में नहीं बल्कि उन्हें तो युद्ध में होना चाहिए था। The shadow of the dome of pleasure floated midway on the waves. उसके बाद वो कहते हैं कि ये जो महल है, आनंद महल है, इसका जो परछाई है वो कहाँ पर बन रहा है, वेव्स पे, ठीक है। वेव्स मतलब लहरों पे। अब किसकी लहरों पे, where was yet the Mingled measure from the fountains and the caves ठीक है। ये जो छाया बन रहा है, वो तैरता हुआ छाया बन रहा है, वो किस पे बन रहा है? वो टेढ़ी मेढ़ी रूप से बहती हुई नदी पे, ठीक है, आल्फ नदी पे, जो आगे फव्वारे की तरह निकलते हुए जाती है और गुफाओं में चली जाती है। उस नदी के ऊपर इसका परछाई बन रहा है, किसका? आनंद महल का, ठीक है। It was a miracle of rare device, a sunny pleasure dome with cave of ice. Miracle means होता है जादुई, रेयर डिवाइस, रेयर मीन्स दुर्लभ, डिवाइस मीन्स यंत्र, a sunny pleasure dome with caves of ice. यहाँ पे अब जो Kubla Khan है वो यहाँ पे फिर उन्हें पता चलता है, सुनते हैं कि ये एक क्या होता है, एक जादुई सा नहीं, बहुत ही कम या दुर्लभ यंत्र के बारे में बात करते हैं। और इसके साथ साथ वो कहते हैं कि ये जो महल है इसके ऊपरी वाले हिस्से में सूर्य की रोशनी पड़ रही है तथा नीचे जो केप्स है वो क्या है, बहुत ज़्यादा बर्फ की तरह ठंड है, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेंजा में a damsel with a dulcimer, damsel means एक कन्या बोल सकते हैं, कुंवारी कन्या, ठीक है। वो किसके साथ है? एक डुलिसीमर, मतलब ये एक यंत्र है, बजाने का एक यंत्र है, ठीक है, उसके साथ है। In a vision once I say it was a Abyssinian maid. अब जो फिर Kubla Khan कहते हैं कि ये जो औरत, मतलब ये जो लड़की है अविवाहित, इसको मैंने विजन में मतलब कहीं देखा है, और ये कौन थी? वो थी एबिसियन, एबिसिनियन मेड, मतलब एक जगह का नाम है एबिसिनियन, वहाँ की वो लड़की थी। And on her dulcimer she played, और वह उस यंत्र को क्या कर रही थी, बजा रही थी। सिंगिंग ऑफ माउंट एबोरा, और वह किसके बारे में गा रही थी? माउंट एबोरा के बारे में, एक जगह का नाम है, उसी के बारे में वो गा रही थी। Could I revive with me her symphony and song to such a deep delight to light with me, ठीक है। वो कह, वो ये भी कहते हैं कि ये जो आवाज़ है वो उसके बारे में मैं बता सकता हूँ, इस गाने के बारे में मैं बता सकता हूँ, ठीक है। To such a deep delight to old with me, जो मेरे अंदर से हृदय को क्या कर ली है, जीत ली है। ये जो आवाज़ सुनाई दे रहा है, ये आवाज़ मेरे दिल को अंदर से जीत ली है। That with music loud and long, जो जोर से और लंबे समय से बज रहा है। I would build, I would build that dome in air, और ये जो आवाज़ है इसको सुनकर अब मैं हवा में भी क्या कर सकता हूँ, महल बना सकता हूँ। That sunny dome those caps of ice, ठीक है। फिर वहाँ पे, अ, जो कवि है फिर लाइन को रिपीट करते हैं कि मेरे जो महल है, Kubla Khan का जो महल है, उसके ऊपर धूप पड़ रहा है तथा नीचे बर्फ की तरह ठंडा है। And all who heard should see them there and All should cry beware beware. ठीक है, अब यहाँ पे एक नया पॉइंट मतलब ये आ जाता है, प्लेस आ जाता है। कहते हैं कि कुछ किसी कारणवश वहाँ के जो लोग होते हैं वो ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगते हैं कि सावधान सावधान। बिवेयर मीन्स होता है सावधान, ठीक है, सावधान सावधान। His flashing eyes his floating hair, कि उसकी जो आंखें हैं वो चमक रही है और उसके जो बाल हैं वो लहरा रहे हैं, ठीक है। Wave a circle round him thrice, और ज़मीन पर तीन बार गोल आकृति, गोलाकार तीन सर्कल बनाने के लिए कहा जाता है। शायद कोई जादू टोना वाला बात हो। And close your eyes with holy dread, और खौफ की वजह से अपनी आंखों को क्या करना है, बंद कर लेने के लिए कहा गया है। For he on honey dew hath fed and drunk the milk of paradise, और उसके हाथ में उसे ऐसा लगता है कि बर्फ का जो ओस होता है, ओस होता है वो हनी की तरह, मधु की तरह है, और वह स्वर्ग में दूध पीता हुआ उन्हें ऐसा महसूस होता है। मतलब मतलब अफीम खाने से उनका बहुत ज़्यादा मात्रा में नशा हो गया था, जिस वजह से उनके सपने भी बेतुका सा और अटपटा सा आ रहा था, जिसका कोई सार्थक अर्थ नहीं निकलता है। और इस तरीके से ये जो पोएम है वो समाप्त हो जाता है। दोस्तों, अगर यदि आपको पोएम समझ में आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मिलते हैं अगले वीडियो पर। Thank you so much.